अस्सलाम वालेकुम क्लास सेवन्थ। आज आपका जो ग्रामर एंड कंपोजिशन का Lecture2 है वो एडजेक्टिव की काइंड्स के अबाउट है। जैसे हमने कल एडजेक्टिव के अबाउट पढ़ा था, आपके प्रीवियस पेज में एडजेक्टिव के अबाउट हमने पढ़ा था कि एडजेक्टिव क्या करता है कि ये ऐड करता है मीनिंग नाउन और प्रोनाउन में, और उसके अलावा ये क्वालिटी को शो करता है, ठीक है। तो हमने इसकी टू काइंड्स पढ़ी थी, एक है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी और दूसरी एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। तो आज जो हमारे पास नेक्स्ट वाला जो हमारे पास इसकी काइंड है वो एडजेक्टिव ऑफ नंबर है, यानी जो नंबर को शो करता है। तो the adjective that tells us how many persons और things are meant is called the adjective of numbers as, जैसे कार्डिनल नंबर है 1 2 3, ऑर्डिनल नंबर्स हैं first seventh thirteen, and multiplicative numbers हैं single double triple and tenfold, और इनडेफिनेट नंबर्स जो हैं वो all some any enough many few, ठीक है। तो एडजेक्टिव ऑफ नंबर जो है ये नंबर्स को शो करती है। और उसके बाद डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव यानी सिफ़त इशारा, यानी डिमॉन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है किसी चीज़ को इशारा करना, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने डेफिनेशन दी हुई है, these adjectives show that which and what thing is meant, यानी ये वो इस्माए सिफ़त हैं जो इजहार करें कि कौन सी चीज़ मतलूब है, मसलन this, that, these, those, some, such etcetera. और डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस क्या होते हैं, ये बात बच्चे को ज़रूर परेशान करेगी कि डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस और डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स दोनों दिस, डैट, दीज, दोज, तो इनमें फ़र्क क्या हुआ। तो आप ज़रा इन फ़िक्रात का मुताला गौर से करें। आप देखें कि इसके अंदर एग्जांपल जो हैं वो अलग अलग से दी हुई हैं। जैसे दिस इज़ अ बुक, ये एक किताब है। डैट इज़ अ पेन, वो एक पेन है। दीज़ आर गर्ल्स, ये लड़कियां हैं। दोज आर ट्रीज़, वो दरख्त हैं। ये अल्फाज सिर्फ एक नाउन की तरफ इशारा करते हैं। आप सेकंड टेबल देखें, this book is red, that pen is fine, these girls are intelligent, those trees are green. जैसे कि उन्होंने आपको बताया था कि डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव क्या होंगे और डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन क्या होंगे। तो यहाँ पे मतलब जैसे रेड है और फाइन है, ये डिमॉन्स्ट्रेटिव हमारे पास आ रही हैं एडजेक्टिव्स, ठीक है। और ये this is a book, this, that, these, those, ये डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस को शो कर रहे हैं, ठीक है। जैसे उन्होंने आपको ये डिफरेंस भी बताया हुआ है, नीचे इसको एक्सप्लेन भी किया हुआ है कि डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव में चीज़ की तरफ इशारा करके इसकी कोई ना कोई सिफ्त बयान की जाती है, और जिस नाउन के साथ इशारे वाला लफ्ज़ दिस, डैट, दीज वगैरह लगाया जाता है वो इसकी सिफ्त बन जाता है। अब नेक्स्ट आपके पास है डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव। डिस्ट्रीब्यूटिव से आपको साफ पता चल रहा होगा कि किसी चीज़ को जब हम डिवाइड कर देते हैं, मतलब अलग अलग मजमुओं में डिवाइड करते हैं, चीज़ें अलहदा कर देते हैं, तो वो डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव हो जाता है। जिस तरह से एग्जांपल्स भी दी हुई हैं, ईच, एवरी, नीदर और ईदर। और इस तरह से इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव क्या होती हैं, यानी जिसमें आप सवालात पूछते हैं, क्वेश्चनिंग करते हैं, उसको हम इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव कहते हैं। They are used to ask questions. जैसे आपके पास टेबल में है whose pen is this, whose, whose जो है वो क्वेश्चन को शो कर रहा है, यानी ये किसका पेन है। Which book do you like, तुम कौन सी किताब पसंद करते हो। अब इसमें टेबल के नीचे आप देखें हुज, विच और व्हाट सिर्फ इस्तिफ़हामिया है, और नेक्स्ट पेज पे आ, ये आपका आज का जो लेक्चर था ये एडजेक्टिव की काइंड्स के अबाउट यहाँ तक ही है। आप यहाँ पे इसकी आज की डेट मेंशन कर लो, ठीक है। और आपने इसको अच्छे से याद करना है, समझ के याद करना है, एग्जाम्पल्स के साथ डेफिनेशंस भी दी हुई हैं, इसको आपने हाईलाइट भी करना है, ठीक है।